मस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से यूट्यूब चैनल एनर्जे फाइनेंस पर सो आज काफी टाइम के बाद से फिर से मैं वीडियो लेकर के आया हूँ आपके सामने एक स्टॉक के बादे में स्पेशली और अगर आप यहां देखोगे तो लास्ट टाइम में जो भी मैंने स्टॉक्स रिकमेंड किये हैं उनके लेवल्स पड़े हुए थे सो आयार एपसी वन मन्त एगो थर्टी नाइन के आसपास में था और अभी यह 73 टच कर चुका यह पर्टिग्लर स्टॉक ठीक है अशोग ली लैंड की अगर बात करें वो भी आपको आल्मोस्ट 190 प्लस बना के दे चुका है 176 से मैन इंफ्रा भी 137 का आपको लेवल मिला और उसके बाद में 150 प्लेस बना चुका है ऐसे वनलब कई सारे आपको स्टॉक यहां पर मिल जाएंगे फर्स सोर्स को अगर आप देखो वो भी 130 से 170 प्लस बना चुका है अभी इसके अलावा एक स्टॉक है मारा टीडी पावर सिस्टम वो 235 के असपास में था अभी 270 प्लस कुछ चल रहा है ठीक है एंड देन इसके अलावा गर हम और भी बात करें जैसे रामकृष्णा फोर्जिंग हो गया या फिर एक पूरी मैंने स्टॉक लेवल की सीरीज चला के रखी है आप उस पर भी जाकर के चेक कर सकते हो वोल्टास अभी 900 प्लस हो चुका है 750-760 की रेंज से यो फ्लेक्स अच्छा गासा आपको रेटन दे रहा है नो डाउट इंडिगो मेट्रो पॉलिस इसके साथ में गोद्रेश प्रॉपर्टी अगर आप देखोगे तो यह स इसके स्कते हो विज्वर्य यह दो स्टॉक है जो रैली नहीं किये है एक है बोरों से लिम्तेट और एक है कॉंकर अब चलिए आज की बात करते तो आज मेरी नजर में जो कंपनी है वह है पुद्दार पिगमेंट्स यह कंपनी मेरी नजर में बहुत पहले से थी लेकिन साय समय नहीं मिला और रिसेंटली जब मैंने इसको चेक किया अच्छा कासा यह उतना अच्छा कासा नहीं लेकिन अब रैली करने के मूड में मुझे दिख रही है सब्सक्राइब और आप इसकी वेबसाइड में जाओगे इसके प्रॉडेक्स वगएरा चेक करें तो आपको मिल जाएगा फाइबर्स वगएरा याफिक कलर करने के लिए डिए defrent डिफ्रेंट प्रोड़क्स में इनके पिडिमेंट्स वगएरा यूज होते हैं तो आप सारी कीज़े चेक कर सकते हो अब इसके बाद में आते हैं मेन इसके फंडामेंटल्स पर सो फंडामेंटल में सबसे पहली चीज़ अगर आप प्रोटर होल्डिंग देखो गे 62 यानि 60% से उपर है that is very good और और continuously it is same FII में बीच में वन था last quarter September और अभी अगर आप देखोगे फिर से यहां पर last quarter में इंक्रीज किया हुआ है ठीक है इसके अलावा अगर आप देखोगे companies completely debt free 2019 में ही debt free हो गई थी इसका सारा debt खतम है no borrowing reserves भी ठीक ठाक है and when it comes to sales sales में भी improvement है और लगब लगब कॉंस्टेंट चल रहा है करे से अगर आप देखोगे and operating profit margin that is increasing with constant sales that is good point here और इसके साथ में अगर आप कंपनी के आप मिन पी देखोगे stock P that is 13.5 and 390 crore market cap है फिलाल कंपनी का और बुक वैलू 277 की है इसका face value 10 है तो stock का जो current market price है वो फिलाल जो है 3 368 के आसपास में ठीक है अब अगर इसमें investment किया जाए जो मेरा view है और जो मेरे levels है मैं कौन-कौन से levels में SIP करूंगा वो levels आपको बताता हूं so that you can note down these levels somewhere you can set up price alert in your mobile app brokers app or you can also if you want you can have GTT order but do your research properly before you go through these levels and expectation for upside in this particular stock अगर आप देखो कि काफी लंबे समय से stock जो था consolidate कर रहा था एक range में था और अभी धीरे धीरे भी रेंज के उपर उठ रहा है प्रॉपर इसका जो मज़ा आएगा वो जो यह level है इसको break करने के बाद मियानी 430 के level को जब यह break कर देगा उसके बाद में एक अच्छी rally हमको मिलेगी एंड जो हमारा यहां पर टार्गेट है करेंट मार्केट प्राइस मारा 368 है ठीक है 368 से जो मैं रिटर्न यांद से expect कर रहा हूं next one year में one year में मेरा जो expectation है that is minimum 30% और यह range हमारी 30 to 50% की range में जा सकता है फिलाल दो टार्गेट मैंने या पर मेंशन किये है अब साइट के 430 के और 546 का तो टार्गेट दे रखें अब डाउन साइट की SIP लेवल की बात करता हूं मैं सो मेरे जो SIP लेवल से जा पर मैं छोटी-छोटी कॉंटिटी में स्टॉक उठाऊंगा that is 359 second is 336 third level is 303 and fourth level is 243 so मुझे नहीं लगता 243 मुझे मिलने वाला है बट मुझे ये दो especially उपर के जो लेवल से इसकी थोड़ी बहुत उमीद है जैसे कि पहला लेवल 359 का और दूसरा लेवल 336 का third level में भी डाउट है मुझे बटाता है तो then it's very good so targets और downside के लेवल मैंने आपको बता दिये हैं झाल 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 झाल